ओल्ड इज़ गोल्ड में आपका मैं स्वागत करता हूँ। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा पे मैंने अभी अभी यूट्यूब के अंदर कोई फार्मेसी डायबिटीज़ की दवा बना रही है का वीडियो देखा और भी कई फार्मेसियाँ इस तरह से बनाती है। मेरा जहाँ तक ख्याल है सरकार ने भी पाँच रुपए की एक गोली में नाम भूल रहा हूँ, उसको भी हमने काम में ली है। तो ये सब उम्मीद के ऊपर मैं ये नहीं कहता कि दवाइयों में कोई कमी है या बनाने वालों में कोई कमी है, मैं कभी नहीं कहूँगा। मैं वही बात कहूँगा जो सत्य होगी। मैं हनुमान भक्त हूँ। मान लीजिए तीस कंटेंट्स है, उन्होंने तीस के तीस डाले हैं, मैं डालता हूँ, वो क्यों नहीं डालेंगे? मैं ही ईमानदार हूँ क्या? वो दुनिया ईमानदारी मर गई क्या? इंसानियत खत्म हो गई क्या? नहीं। लेकिन जब बाद में रिजल्ट नहीं आते हैं तो वहीं वो ड्रॉप हो जाते हैं। आयुर्वेदिका करीब करीब जो कैप्सूल और चूर्ण आदि का निर्माण करते हैं डायबिटीज़ के लिए। इसके अलावा जो रसायन हैं उनके अंदर बसंत कुसुमाकर रस जैसे रस डायबिटीज़ के लिए हैं और शिलाजीत जैसा अमृत के समान, इसको दवाई कहें या औषधि कहें या जड़ी बूटी कहें, ये हमें पता नहीं, क्योंकि ये पहाड़ों का मद है। मद जब पैदा होता है, मद का मतलब हिंदी में पसीना होना, और मद जब पैदा होता है कि आदमी जब बहुत ज़्यादा परिश्रम करेगा तब के उसके शरीर से पसीना निकलेगा। हमारे में ऐसे कई भाई है, मैं भी हूँ, यूँ मान लो, वो उन्होंने कभी इस पे ख्याल ही नहीं किया कि इस शरीर से दिन भर में एक आध दफा थोड़ा बहुत मद निकलना चाहिए, यानी कि परिश्रम। इतना तो करना ही चाहिए कि थोड़ा बहुत पसीना शरीर को आए। चाहे एक्सरसाइज करें, चाहे कुछ करें, चाहे कुछ भी करें, लेकिन कोई इस पे गौर नहीं करते। और इसका कारण ये होता है कि तरह तरह के रोग जो हैं वो लगते हैं। तो डायबिटीज के अंदर आप ये चलो कि अपना देश जो है अच्छी स्थिति में नहीं है, बड़ी दुख की बात है। और मैंने करीब करीब चौदह साल की उम्र में आयुर्वेद में कूद पड़ा था और आज नवरात्रा है, दो हज़ार अस्सी लग गया। तो मेरा जन्म देसी संवत दो हज़ार दो का है, तो अठहत्तर हो गए। तो इस दौर के अंदर मैं एलोपैथिक के अंदर भी बहुत मैंने दखल अंदाजी अपने मन से ही जिज्ञासावश काफ़ी जानकारियाँ अपना ज्ञान बढ़ाने के लिए मैं कोई के पास नहीं गया वैसे ही, जबकि उस वक़्त कोई मोबाइल के साधन नहीं थे, टीवी, रेडियो जैसे भी हो, आदमी देखो कि कुछ न कुछ तो किसी भी समय आदमी ने अपनी व्यवस्था उस हिसाब से करी है और वो कोई गलत नहीं करी। तो एलोपैथी के अंदर भी इसकी कोई दवा परफेक्ट नहीं बनी। आयुर्वेद के अंदर दावे हैं, बाकी ऐसी कोई दवा नहीं बनी। किसी ने गिलोय की एक बोतल पिला दी, किसी ने सदा फूली के फूलों को खिला दिया, किसी ने कुछ कर दिया, किसी ने। और जब नुस्खा बनाएंगे, दवा इस तरह का करेंगे, और करना भी चाहिए कि जैसे ये मैंने खाई खाऊंगा और ये मेरी बीमारी गई, लेकिन ये संभव नहीं हुआ अभी तक तो, आज की डेट तक तो।
इंसुलिन खाते खाते आदमी की कोई लाइफ नहीं रहती। दिमक की तरह वो कमज़ोर होता जाता है और यौन सुख तो देखने का सवाल नहीं, जो इंसान की एक बहुत बड़ी ज़रूरत वाली चीज़ है। इसके अलावा पूरा खान पान भी नहीं खा सकता, एक मिठाई का टुकड़े की तरफ़ देख के मुँह लटका के निकल जाते हैं। और भारत जैसे महान देश के अंदर जहाँ आज चमत्कार के ऊपर चमत्कार हो रहे हैं, उसके ऊपर हो रहे हैं, उसके ऊपर हो रहे हैं, कोई कहीं दरबार लगाए बैठे हैं, कोई कहीं दरबार लगाए बैठे हैं, हर एक अपने आप को सिरमौर साबित करने में लगा। अभी तक किसी ने कोई पूछा नहीं कि इस कोरोना की क्या दवा है, क्यों नहीं पूछा? ये बताओ आप। इतना बड़ा हिंदुस्तान है, बड़े बड़े आदमी मिले हैं उनसे और से, लेकिन अपने तो सभी पूछने के लिए जाते हैं, लेकिन जन कल्याण के लिए, सबके लिए हित की बात जो होती नहीं पूछी अथवा पूछना नहीं चाहते। खैर जो भी है, हमें उससे कोई मतलब नहीं। कुल मिला करके अभी मैं बात कर रहा था डायबिटीज़ की, तो डायबिटीज़ जो है न आयुर्वेदिक में अभी तक कोई कामयाब चीज़ निकली, न एलोपैथी के अंदर निकली। मैं चुंबक चिकित्सा में आया, उसमें भी कामयाबी नहीं मिली। फिर मैं सूर्य किरण चिकित्सा के अंदर मैंने अध्ययन किया तो उसके अंदर कामयाबी तो है, लेकिन वो मेहनत माँगता है। दूसरा, आज के इस टाइम के अंदर, युग के अंदर कोई यकीन नहीं करेगा कि नीले रंग की बोतल के अंदर रखा हुआ सात घंटा धूप में पानी, जल चिकित्सा, सूर्य किरण चिकित्सा, वो इस बॉडी में क्या इफेक्टिव है या नहीं। तो हमने यहाँ तक कि लाल बोतल के अंदर जो तेल बनता है, तिल का बनाओ चाहे सरसों का बनाओ, तो वो इकतीस दिन में बनता है।
उस तेल को कहीं भी इस्तेमाल करो, कामयाबी मिलती है, समझ गए ना। और दर्दों का तो खैर वो राजा है ही है। शुद्ध तिल का तेल बस आपको खाली शाम सुबह दस बजे बोतल रख देनी, लाल रंग की भरी हुई, शाम को उतार के अपने उसमें रख देनी अंधेरे में, और सुबह मतलब तीन महीना आपको ये करना पड़ेगा, क्योंकि अगर रात को बोतल ऊपर ही रह गई तो ये जो दूसरे नक्षत्र हैं, चंद्रमा, तारे, आकाश गंगा वगैरह, उसकी छाया उसके ऊपर नहीं पड़नी चाहिए। और नीचे भी जहाँ आप एकांत में अंधकार में रखेंगे तो उस बोतल के नीचे लकड़ी का स्लीपर होना चाहिए, यानी कि ज़मीन से अर्थिंग नहीं होना चाहिए। तो एक बार कोई अड़ गए हमसे, एक दो मित्र भी और भी, कि क्या बेवकूफ़ बना रखा हम कभी, ये बड़ी ज़बरदस्त चिकित्सा है। नारंगी रंग का पानी बोतल का और लाइट आसमानी रंग का पानी, इनको रख करके और दो दो घूंट दिन में तीन बार पी जाए तो पेट के तमाम रोग ठीक होते हैं। अब लेकिन अब रोज़ रखे करे तो अब ये मेहनत तो करनी पड़ेगी फ्री की दवाओं पे। तो कोई हमसे अड़ गए कि हमें इन चीज़ों पे यकीन नहीं, तो हमने कहा कि फिर एक काम करो, हम आज लाल रंग की एक बोतल के अंदर पानी भर के रख देते हैं, बिल्कुल लाल रंग का, और आप है जो शाम को ये पानी पूरा पी जाओ, तो क्या होगा इससे? कुछ नहीं होना, पानी की तरह पानी है। मैंने कहा अगर कुछ होगा तो हम उसका इंतज़ाम पहले कर बैठे हैं, आपको हम तकलीफ नहीं होने देंगे। तो हमने कहा आधी पी लो, का नहीं हम पूरी पी गए पी गए। तो दो तीन घंटा गप सप करी, कुछ नहीं हुआ। फिर वो आए, पुराना स्कूटर था, कि मेरे पेट में उथल पुथल हो रही है जो मेरे आज तक नहीं हुई, और ऐसा लगता है कि मेरे को लेटरिन आएगी। तो मैंने कहा यहीं टॉयलेट है, घर के आदमी मिलने वाले आदमी और आए, घबराए हुए कि हमारे टॉयलेट के अंदर बहुत खून आया।
और ये तीन घंटा पहले मैंने लाल रंग का पानी पिया था। मैंने कहा, देखो, ये उसी की गर्मी की वजह से ये रक्त आया है थोड़ा सा। कोई आप इसकी टेंशन ना करो। और मैंने हाथों हाथ तैयार कर रखी थी हरे रंग की बोतल। बहन बेटियों की इन प्रदर में काम आती है। तो वो फ़ौरन हरे रंग की बोतल का पानी मैंने कहा, आधी बोतल पी जाओ। वैसे खुराक दो दो तोला की होती है, ये मैं पहले बोल रहा लेकिन उनको प्रॉब्लम थी ना इसलिए। मैंने कहा, अब के तो आप घर जाओगे, फिर टॉयलेट जाओ, मेरे को बताना। रात को ही समाचार आया उनका पुराने टेलीफोन में कि हमें दोबारा नहीं बार बिल्कुल ठीक है और अब हम <laughs> इस तरह की बात नहीं करेंगे। तो मेरे कहने का मतलब है, उसके अंदर हमें इतना अवसर भी नहीं मिला कि हम कोई डायबिटीज़ की रोगी की चिकित्सा करें। रोगी को ये जो तरीका बताते हैं तो कोई तैयार नहीं होता। इस तरह करीब करीब हमने होम्योपैथिक के अंदर जब हम मैदान में आए तो उसके साल दो साल बाद होम्योपैथिक में भी आ गए। होम्योपैथिक में आने के बाद के अंदर जब हमें काफ़ी समय तक बाद में पता लगा कि भाई साइजीजियम जम्बोलिन जो दवा है डायबिटीज़ की, वो जामुन की गुठली से बनी है। और हमें ये मालूम था कि जो जामुन है, इनकी गुठली का चूर्ण और जामुनों को लोग खूब खाते थे, कभी कुछ भी कोई ठीक नहीं हुआ। तो एक तो हमें ये मालूम हुआ, जब उसको काम में लिया गया तो साइजीजियम जम्बोलिन जामुन से सात गुना ज़्यादा अच्छे असर वाली साबित हुई। मैंने कहा कमाल होम्योपैथिक के अंदर। इसी तरह और भी, और धीरे धीरे हमें बाद में जाकर के मालूम हुआ कि होम्योपैथिक में हर चीज़ है। आपको हल्दी का मदर टिंचर मिलेगा, आपको गुड़ मार बूटी का मदर टिंचर मिलेगा, आपको मेथी का मदर टिंचर मिलेगा, आपको मुलेठी का मदर टिंचर मिलेगा। क्यों जाते हो आप जड़ी बूटी खरीदने, क्यों जाते हो?
चुकंदर का मिलेगा आपको। और ये कलौंजी की फक्की लगाओ, क्यों लगाओ? नेगेला सेटाइवा कलौंजी से बना हुआ मदर टिंचर आज होम्योपैथिक वालों के पास एक जागीर है, एक चीज है उनके पास। ये कलौंजी जो यूं प्रचार करते हैं ना, इसको यूं खाओ, इसको अलसी को खाओ या कलौंजी खाओ, इनके कोई परिणाम नहीं आए, कोई परिणाम। और इनसे बनी हुई जो होम्योपैथिक दवाइयाँ उनके बहुत अच्छे रिजल्ट आए हैं। और भी दो पांच होम्योपैथिक की दवाइयाँ और बनी हैं, उनके रिजल्ट भी बहुत फाइन है। और कुछ दवाइयाँ ऐसी है कि उनके बार बार नाम और उनके गुण बताने के बावजूद भी लोग किसी भय की वजह से या यूं समझते हैं ये मीठी गोलियों से क्या होना है, किसी कारणवश पूरा कोर्स कोई नहीं लेते, न यकीन करते हैं। आज जितनी जल्दी कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए होम्योपैथिक में कोलेस्टेरिनम थ्री एक्स जो दवा है, एक दिन के अंदर कोलेस्ट्रॉल को लेवल को कम कर देंगे। आप छः खुराक ले लो और रात को दस बजे अपना कोलेस्ट्रॉल चेक कराओ। सुबह बढ़ा हुआ था, रात को दस बजे आप अच्छी नींद सोएंगे, लेकिन आपको दो दो घंटे में वो लेनी पड़ेगी। कोलेस्टेरिनम थ्री एक्स अथवा टेन एक्स। इसी तरह कोलेस्ट्रॉल गरीब आदमी भाई ठीक है दवाई नहीं, तो ये जो लहसुन अपन खाते हैं, एक गोली दो गोली तो लोग रोज ही खाते हैं, दूध पीते हैं, उनका कोलेस्ट्रॉल मैंने कम हुआ नहीं देखा। जबकि लहसुन एक बहुत अच्छी दवा है, कुछ हद तक कम करती होगी, लेकिन पूरा उसका रिजल्ट नहीं आया, इसलिए खाते हैं सभी। लहसुन निरोगा है और खाते रहना चाहिए। दूसरी बीमारियां जो संक्रामक रूप से फैल करके आती है साली, वो तो नहीं आएगी, हैं। तो लहसुन खाना कोई बुरी बात नहीं है और कुछ हद तक आराम करता भी है। उसी लहसुन से एलिमा एलियम सेटाइवा जो बना हुआ है, एलियम सेटाइवा, उसमें मदर टिंचर में वही खुशबू आएगी लहसुन की, लेकिन वो कोलेस्ट्रॉल को तीन चार दिन के अंदर जाके बीपी और कोलेस्ट्रॉल दोनों को कम कर देता है। यूँ तुम लहसुन को निचोड़ निचोड़ के भी लेते रहो ना, घूंट घूंट, कुछ नहीं होना। अरे कच्चा लहसुन आदमी खा के कितना खाएगा, एक कली से लेके पांच कली तक ही खाएगा, फिर तो खाता है तो दुख पाएगा। और उसी लहसुन से बनी हुई एलियम सेटाइवा जो डायबिटीज की दवा है, आपको एक दिन में कंट्रोल करनी है, आप एक दिन में लहसुन से कंट्रोल नहीं कर सकते। और एलियम सेटाइवा मदर टिंचर पच्चीस पच्चीस बूंद दिन में पांच बार लेके रात को बीपी आपका कम मिलेगा। इसी तरह मेथी काम करती है। तो अभी भी जो नए नए डॉक्टर लिखे जो आए हैं, जो पुरानी दवाई चल रही है होम्योपैथिक में, साइजीजियम, जम्बोलिन, एब्रोमा, आगस्टा, ब्रोमाइड वगैरह वगैरह, जो काफ़ी लंबे समय से यूरिनम नाइट्रिकम वगैरह, तो सब करीब करीब उसी पैटर्न के ऊपर चलते हैं। जबकि मेरा कहने का मतलब ये है कि जो अपने देश की जड़ी बूटियों से जो दवाइयाँ बनी हैं, मेथी से, मुलेठी से, हल्दी से, करेला से, गुड़मार बूटी से, कंदूरी से और जामुन की गुठली से, मैं बता नहीं सकता इतनी चीज़ों से। चिरायता का भी मदर टिंचर बना हुआ पड़ा है, गिलोय का भी मदर टिंचर बना हुआ पड़ा है, तो इन सबको आप क्यों नहीं मिलाते? कभी इसने इस बात के ऊपर किसी चिकित्सक ने और किसी आदमी ने क्यों नहीं सोचा? मैंने सोचा इस बारे के अंदर तो 24 दवाई निकली मदर टिंचर, जिसके अंदर ये पाँच सात तो शुरू से जो चलते आ रहे हैं, कुछ विदेशी भी हैं और भी हैं, वो पाँच सात तो वो, बाकी अधिकतर अपने इंडिया के। कोई बंगाल में पैदा होने वाली है, कोई राजस्थान में जड़ी बूटी पैदा होने वाली है, कोई कहीं कोई कहीं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अपना पूरा देश है, हम हैं। तो उन 24 दवाओं को आपस के अंदर मिला करके इक्वल क्वांटिटी।
और आपको करना कुछ नहीं है, खाली चॉइस ये मदर टिंचर बने बनाए मिलेंगे, खरीदना है, उनको इक्विल करके आपको तैयार करना है। सस्ता भी पड़ेगा, अगर अधिक करोगे तो बहुत सस्ता पड़ेगा, चवन्नी में पड़ेगा। आप एक एक पाउंड दवा का कोई कॉम्बिनेशन बनाते हैं तो चार आने में पड़ेगा, और कुल ही आप इतना साग बनाते हैं तो वो चार सौ रुपये का पड़ेगा। होम्योपैथिक में ऐसा होता है। तो मेरे कहने का मतलब है कि इस तरह से बीस बाईस तेईस दवाइयाँ, चौबीस दवाइयाँ होम्योपैथी की, जिसमें गुड़मार से लेकर के और साइजीजियम, जमोलिन, आर्सेनिक ब्रोमाइड, कितनी और हैं मैं आपको नाम नहीं बता सकता। और सबसे बड़ी दवाई है इंसुलिन तीस भी इसके अंदर है, छः भी इसके अंदर आएगी। एक दो मैंने भी नई दवा का वीडियो दिया था, पोलोकार्बिन इस तरह का टेढ़ा बांका नाम है, वो है। और तो ये मैंने भी खाई और कईयों को खिलाई। अब रिजल्ट बहुत अच्छे आते हैं, लेकिन अब वो कहते हैं कि जीभ टटोकड़ी है, ये मानती नहीं, ये मानती नहीं। तो जब आदमी को पता लगता है कि मेरी शुगर है ज़्यादा बढ़ी हुई नहीं है, तो उसकी इच्छा करती है कि एक आध पीस मीठे का सरका लें कहीं से मिल जाए तो। अभी ठीक है, बढ़ी हुई नहीं है तो वो सरका लेता है, मन मरता नहीं है। देखो आदमी का मन नमकीन खाने को भी करता है और मीठा खाने को भी करता है, क्यों नहीं करेगा? अब उधर नमकीन इसलिए नहीं खा सकते कि बीपी के रोगी हैं, मीठा इसलिए नहीं खा सकते कि शुगर के रोगी हैं, मिर्च इसलिए नहीं खा सकते कि एसिडिटी के रोगी हैं, खटाई इसलिए नहीं खा सकते कि एसिडिटी के रोगी हैं। तो फिर आप क्या खाएंगे? इनमें से कोई न कोई रोग तो लेके बैठा हुआ है आपको, कोई उपाय नहीं। इस तरह मैं आज ये कहूँगा वीडियो समाप्ति पर कि और जो डॉक्टर्स हैं अच्छे अच्छे डॉक्टर हैं और वैद्य हैं, वो होम्योपैथिक के अंदर जो पहले और उनके बाद में आज से पचास साल पहले जो लोग दवाइयाँ बना के गए थे तो वो इतने अधिक ज़िंदा नहीं रहे कि वो उनके रिसर्च से भी कितने उनके लक्षण प्राप्त होते हैं, पूरे वो एकत्रित नहीं कर पाए और अल्लाह के प्यारे हो गए। तो वो जितने वो एकत्रित कर पाए तो वो दर्ज है बुक्स में। तो नए होम्योपैथिक और नए एलोपैथिक डॉक्टर जो निकल के आए हैं, वो थोड़ा होम्योपैथिक में आकर के रुचि ले और रुचि लेकर के और ख़ास ही अपने दो चार रोगियों को दे। मैं कहता हूँ कि चार में से तीन ठीक हो जाएँगे, अगर लंबे समय तक लेंगे तो। और अगर मीठा वीठा साथ में खाते रहेंगे तो भाई ये चलता रहेगा। कुल मिलाकर के मैं आखिर में इस नतीजे पे आया हूँ कि कोई चीज़ को तुरंत कम करने का मतलब है आदमी की लाइफ को बचाना। लिख लो आप इस कागज़ में, गोपाल चंद जाजू ने कही है ये बात। किसी रोग को जल्दी से जल्दी घटाना का मतलब है उसे नया जीवन देना। और ये काम जो चिकित्सा पद्धति करती है वो सिरमौर कहलाएगी। इसको आप ढक नहीं सकते, सच्चाई छुप नहीं सकती, सच्चाई छुप नहीं सकती बनावट के उसूलों से। सच्चाई छुप नहीं सकती बनावट के उसूलों से, खुशबू आ नहीं सकती कभी कागज़ के फूलों से। तो होम्योपैथिक के अंदर आइए आप और डायबिटीज़ का इलाज लीजिए। ये ज़रूर इंसुलिन जो लगाते हैं शरीर के अंदर, उनको ये पता ही नहीं कि वो छः यूनिट जो इंसुलिन एक टाइम लगाता है, तो होम्योपैथिक की एक दवा जो इंसुलिनम नाम की है, तीन पोटेंसी या छः पोटेंसी, उसकी एक खुराक और वो छः यूनिट इंसुलिन बराबर है शुगर को कम करने के लिए। उनको इस बात का पता नहीं।
और वो इसको लेने से फिर डर जाते हैं। करे ये <laughs> इधर तो ये इंसुलिन, इधर ये ये फिर इंसुलिन। कोई नहीं लेते, मैंने पचासों दफ़ा कोशिश कर दी। दूसरे नाम से दे दो, बात अलग है। जबकि ये एक पौधा है और पौधे से ही ये बना है। आप ऑनलाइन इंसुलिन पौधे का पाउडर भी आप खरीद सकते हैं, वो भी लाभ करेगा। वीडियो काफ़ी बड़ा बन चुका और मैं जाते जाते फिर और एक बार अनुरोध करता हूँ कि होम्योपैथिक में डायबिटीज़ की दवाओं की कोई कमी नहीं, इतनी दवाइयाँ होम्योपैथिक में भरी पड़ी है। लेकिन सवाल ये है कि पर्चा काफ़ी लंबा बनता है, आठ दस दवाइयाँ लिख देनी पीने की, पाँच सात दवाइयाँ लिख दो खाने की, रोग को इधर से भी घेर लो और इधर से भी घेर लो, साला जाएगा कहाँ। इस तरह की अगर जो कोशिश करेंगे तो कामयाबी कदम चूमेगी। एक तो आपको अच्छे औजार मिलेंगे लड़ाई लड़ने के लिए, एक आपको अच्छे लड़ाकू मिलेंगे लड़ाई लड़ने के लिए। फिर भी आपकी फतेह नहीं होती है तो आपके नेतृत्व की कमी है। इसलिए होम्योपैथिक में खूब दवाइयाँ हैं। कंपनियों को कायदे से लिस्ट जारी करनी चाहिए कि ये इतनी इंडियन दवाइयाँ हैं, नहीं करती, कोई बात नहीं, आप अपना ख्याल रखें। और ये रोग महामारी का रूप ले चुका है और होम्योपैथिक दवा लेते लेते आदमी का शरीर है दीमक चाटता है, ऐसा कभी नहीं होगा। ये हम आपको यकीन ही नहीं, आपको हम मतलब तहे दिल से कह रहे हैं, वो इतना कमज़ोर नहीं होगा। वो कभी-कभी मीठा खा सकता है, चाहे उसका रोग ठीक होता है या नहीं होता है या लेट होता है और होता है, और कमजोरी नहीं होगी, दूसरे रोग जल्दी से उसको घेरेंगे नहीं। और एलोपैथी के अंदर इलाज लेते लेते रोगी वाकई दीमक दिखती नहीं है आदमी के लगी हुई, लेकिन उसका जो बॉडी का कॉन्स्टिट्यूशन है, ढांचा, वो दूर से ही कोई आदमी समझदार कह देगा कि ये डायबिटिक पेशेंट है।
एक इतनी शरीर को मर्म करने वाली बात है, बहुत कम उम्र के अंदर शुगर के रोगी हो जाते हैं, उनका सेक्स भी ख़त्म हो जाता है, उनका खाना पीना भी ख़त्म हो जाता है और गोलियों पे और दवाइयों के ऊपर तमाम ज़िंदगी उनमें। तो इसके दवाओं की यहाँ कमी नहीं, इस पे सरकार को भी और सबको ध्यान दे करके और इसकी ऐसी दवा बनाई जाए, चाहे आपस में मिला के बनाओ, आयुर्वेदिक प्लस होम्योपैथिक दोनों बराबर समान मात्रा में मिला लो, एक सा ही काम करेगी। अंग्रेजी मत मिलाओ आप, दोनों मिलाओ आप, एक तरह से नहीं दोनों तरह से। फिर देखो आप क्या गुल खिलते हैं, आपको अच्छे से अच्छे रोग की दवा बनेगी। लेकिन ऐसा प्रयत्न करना पड़ेगा दो तीन डॉक्टरों को मिलके, दो तीन वैद्यों को मिलके कि यार आधी दवाई तो बसंत कुसुमा के रस के साथ के अंदर हम साइजी जी हम दे दें, वो दे दें, इस तरह का एक सेट करके कॉम्बिनेशन वैद्य और होम्योपैथिक चाहिए और एक दवा बना करके वो छोड़ सकते हैं जो जन कल्याण में सभी के काम आएगी। और वैसे भी मैं कहता हूँ कि जो आयुर्वेद जानते हैं और होम्योपैथिक भी जानते हैं तो उनको मिक्स चिकित्सा आराम से करनी चाहिए जल्दी से जल्दी रिजल्ट लेने के लिए। तो कामयाब दवा वही है कि जो सबसे पहले रिजल्ट जल्दी ले और रोगी को मौत के मुंह से बचाए, हॉस्पिटल जाने से बचाए। उसके लिए आपको होम्योपैथिक दवा की हाई पोटेंसी का ही प्रयोग करना होगा, वरना आप ये काम नहीं कर सकते। समय लगते तो रोगी चार डॉक्टर बदल देता है। अब कोई कह रहा है मेरा भयंकर सिर फट रहा है, मर रहा हूँ मैं, तुम दे तो दो दवा नहीं तो मैं चला कहीं ना कहीं, तो उसको उसी वक्त बेलाडोना एक हज़ार और मैगफॉस एक लाख दोनों उसको दस दस मिनट में दो बार टिका दो तो बैठ जाए यहाँ। दस मिनट बाद तो कहेगा मैं ठीक हूँ। लेकिन अगर आपने उस शक्ति का प्रहार ऐसे मौके पर नहीं किया तो आपको कामयाबी हासिल नहीं मिलेगी। इस बात को समझने की कोशिश करें। दोस्तों, वीडियो काफ़ी बड़ा हो गया, मैंने अगर कोई अनुचित बात कह भी दी है, वैसे मैं कहता नहीं किसी के लिए, आज मैंने देखा कहीं डायबिटीज पेशेंट्स की बात चली तो मेरा मन शुद्ध हो गया। इसलिए मैंने कहा कि इसकी एक डरावनी सूरत से सबको परिचित करा दें। इसलिए आप लोग भाई और तो कुछ भी नहीं कर सकते, जैसा मिलता है वही खाना होगा, लेकिन घूमना फिरना, फास्ट फूड से दूर रहना, साग और रोटी खाना, अधिक हरी सब्जियां नहीं खाना, अधिक सलाद नहीं खाना, दालें और सूखी सब्जियों का सहारा लेना, पानी खूब पीना, इस तरह अपना शरीर को बना के रखोगे आपकी आयु दस साल बढ़ेगी, ये मैं कहता हूँ।